हेलो गाइस, वेलकम है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल Exam Boss पे। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ अर्द्धवार्षिक परीक्षा 2023 कक्षा छः हिंदी का पेपर। तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये पेपर है आपका अर्द्धवार्षिक परीक्षा 2023 half yearly परीक्षा का Class 6 हिंदी का पेपर है, ठीक है। और पेपर का टोटल पूर्णांक है 100 नंबर। पेपर के लिए टाइम है 2 घंटा। पेपर का सेट है बी नाइन्टी वन। यहाँ से आपका पेपर स्टार्ट है। पहला क्वेश्चन, निम्न गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। आपकी दो गद्यांश हैं, सॉरी एक गद्यांश है और एक आपकी पद्यांश है, ठीक है। दो में से आपको किसी एक की सप्रसंग हिंदी में व्याख्या करनी है और इसका मिलेगा आपको 12 नंबर, ठीक है। वहाँ जो कुछ देखा वह जन्म भर कभी नहीं भूलेगा, ये आपकी गद्यांश है। ये आपके नब्बे पाठ हिंद महासागर में छोटा सा हिंदुस्तान नामक पाठ की है ये, तो इसका आप लिख सकते हैं। उसके बाद आपका अथवा में है, बुरा जो देखन मैं चला बुरा ना मिलिया कोई, जो दिल खोजा आपनो मुझसे बुरा ना कोई। तो आप इसका भी अर्थ लिख सकते हैं या फिर इसका लिख सकते हैं, कोई एक करना है आपको। उसके बाद में आपका दूसरा क्वेश्चन, किन्हीं दो खंडों के उत्तर दीजिए। आपके तीन खंड हैं, क ख ग, तीन में से आपको दो के उत्तर देने हैं। क आपका, गांधी जी ने अपने आश्रम को प्रयोगशाला क्यों कहा? तो इसका आंसर है, गांधी जी के आश्रम में केवल सैद्धांतिक बातें नहीं होती थीं, वहाँ उनका व्यवहारिक प्रयोग भी होता था, जिसमें उनकी अहिंसात्मक प्रवृत्ति बहुत उपयोगी होती थी। यही कारण है कि उन्होंने अपने आश्रम को प्रयोगशाला कहा। आगे आपका ख है, बाबा भारती द्वारी द्वारा की गई प्रार्थना का डाकू खड़क सिंह पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका आंसर है, बाबा भारती द्वारी बाबा भारती द्वारा की गई प्रार्थना से डाकू खड़क सिंह का कठोर हृदय पिघल गया और उसकी मानवता जाग उठी। उसने घोड़ा लौटा दिया। आगे आपका गया, पाठ में आए मॉरीशस के उन सभी गलियों और मोहल्लों के नाम लिखिए जो अपने देश में भी हैं। तो इसका आंसर है, जो गलियां मॉरीशस में थी तो उनके नाम है कलकत्ता, मद्रास, हैदराबाद, मुंबई। और मोहल्ले के नाम हैं काशी, बनारस, गोकुल, ब्रह्मस्थान।
तीसरे का क्या है, किन्हीं दो शब्दों का प्रयोग अपने वाक्य में कीजिए। जैसे कि पहला है आपका चलते चलते है, तो इसमें आप लिख सकते हैं, इस दुनिया से चलते चलते भी मानव बहुत कुछ समेट लेना चाहता है। इस तरीके से आप लिख सकते हैं। आगे आपका डाली डाली, तो इसका हो जाएगा बसंत में डाली डाली महक उठती है। आगे आपका मीठे मीठे, मीठे मीठे बोल किसे अच्छे नहीं लगते। उसके बाद आपको यहाँ पे इनके पर्यायवाची लिखने हैं, आप इन्हें कर सकते हैं। रात राजा दिन सोना, इनके आपको दो दो पर्यायवाची लिखने हैं। गै किन्हीं दो मुहावरों के अर्थ लिखकर अपने वाक्य में प्रयोग कीजिए, ठीक है। कई सारे वाक्य हैं आपके, टूट पड़ना, दुम हिलाना, आग बबूला होना, नौ दो ग्यारह होना, तो इसे भी आप लोग कर सकते हैं। आगे देखते हैं दूसरे पेज पे। ये है पेपर का दूसरा पेज और ये है आपका घ। किन्हीं दो उपवाक्यों के लिए एक एक शब्द लिखिए, ठीक है, तो इन्हें कर सकते हैं आप। उसके बाद आपकी संधि विच्छेद है, सदैव की सदा प्लस एवं, प्रत्येक की प्रति प्लस एक, ठीक है, परमात्मा परम प्लस आत्मा, और उसके बाद आपके तत्सम लिखने हैं आपको। उसके बाद अपने वाक्य में प्रयोग करना है, ठीक है। और ये क्वेश्चन देखिएगा, चौथा क्वेश्चन, अपनी किताब से आपको कोई कविता की चार पंक्तियाँ लिखनी है। पांचवें में आपको महान व्यक्ति के भाग एक से किसी एक महापुरुष का जीवन वर्णन करना है, ठीक है। छठे क्वेश्चन में आपकी संस्कृत की अवतरण है, इसका हिंदी में आपको ट्रांसलेट करना है बारह नंबर का। और उसके बाद आपका एक निबंध है दस नंबर का, एक आपको पत्र लिखना है आठ नंबर का।